नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर Algo Crab के वीडियो ट्यूटोरियल में। मैं हूं आपका दोस्त प्रवीण राणा और आज के वीडियो में दोस्तों हम बात करने वाले हैं अपने नए प्लेटफॉर्म AlgoBridge की। तो जैसे कि मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि मैं इसको अलग अलग सेपरेट सेपरेट फीचर्स के बारे में आपको वीडियो बना के बताऊंगा। तो आज का जो टॉपिक है दोस्तों वो है Introduction to AlgoBridge. इस प्लेटफॉर्म के बारे में आज के इस वीडियो में हम आपको Introduction देंगे कि ये किस तरीके से काम करता है और किस तरीके से आप इसमें रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, लॉगिन कर सकते हैं। इस सब बेसिक फीचर्स के बारे में आज के वीडियो में बात करेंगे। तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगा। मैं आपसे आशा करूंगा कि आप वीडियो को पूरा देखेंगे और सारा कुछ प्यार से समझेंगे। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। और सबसे पहले दोस्तों, जो व्यूवर्स पहली बार वीडियो को देख रहे हैं, मैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगा कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पर जो आपको देखने को मिलेगा वो आपको कहीं और देखने को नहीं मिलेगा। तो चलिए अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले AlgoBridge की वेबसाइट पर जाना है। उसके लिए आप गूगल पे जाके AlgoBridge लिख सकते हैं। अगर आप गूगल पे जाके AlgoBridge लिखेंगे तो यहाँ पर वेबसाइट्स दिखेंगी। तो यहाँ पर एडवर्टीजमेंट के बाद सबसे पहली वेबसाइट हमारी दिखती है। इसमें आप AlgoBridge पे क्लिक करेंगे तो इस तरीके का एक आपको लैंडिंग पेज दिखाई देगा, जिसमें कि हमने हेडिंग में भी आप देख सकते हैं कि लिखा हुआ है trade copier for Indian stock market. तो TRADE COPIER इसका एक फंक्शन है और इसके अलावा भी इसमें काफ़ी सारे फंक्शंस हैं जिनको आप यूज़ कर सकते हैं एज अ ट्रेडर भी। आपको COPY TRADING नहीं करनी, आपको सिर्फ अपने प्लेटफॉर्म के साथ इसको लिंक करना है और यूज़ करना है। बहुत ही ज़्यादा आसान है। बेसिकली जैसे कि आप देख पाएंगे यहाँ पे लिखा है COPY TRADING, उसके अलावा जो इसके फीचर्स हैं वो मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ। आ, इसका जो पहला फीचर है वो है Bridge टूल। Bridge टूल का मतलब कि आ, किसी भी चार्टिंग प्लेटफॉर्म और ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म को आप आपस में लिंक करके उससे ट्रेडिंग कर सकते हैं, उसको हम ब्रिजिंग कहते हैं। तो ये एक ब्रिज टूल का भी काम करता है। इसमें कुछ हमने फ्री इंडिकेटर्स दिए हैं जिनको आप इस्तेमाल कर सकते हैं मेटाट्रेडर फोर के साथ लिंकिंग करके और ट्रेडिंग कर सकते हैं। सेकंड फीचर यहाँ पे लिखा है one click trading. One click trading का मतलब ये है दोस्तों कि अगर आप चाहें तो हमारे प्लेटफॉर्म पर भी आकर सिंबल क्रिएट करके बाय का बटन दबा के डायरेक्ट बाय या सेल कर सकते हैं। तो आपको अपने ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म पे जाने की जरूरत नहीं है। अगर आप एल्गो ट्रेडर हैं और आप मैनुअल ट्रेडिंग भी करते हैं साथ ही साथ, तो वो भी आप यहाँ पर हमारे प्लेटफॉर्म से कर सकते हैं। किस तरीके से करेंगे उसको मैं आपको आगे दिखाऊंगा। उसके बाद तीसरा फंक्शन है दोस्तों यहाँ पे जिस पे लिखा है MASTER ACCOUNT. MASTER ACCOUNT उन लोगों के लिए होता है जिनके पास अपने तीन चार अकाउंट हैं या फिर जो को पोर्टफोलियो मैनेज करते हैं, लोगों की ट्रेडिंग करते हैं, उनके लिए MASTER ACCOUNT है। इसमें आप कितने भी अकाउंट्स को लिंक कर सकते हैं। जो भी ट्रेड आप अपने अकाउंट में डालेंगे वो ट्रेड आपके यूज़र के अकाउंट में चली जाएगी। अगला ऑप्शन है यूज़र अकाउंट। तो यूज़र अकाउंट क्या है कि बाय डिफ़ॉल्ट जब हमारे प्लेटफॉर्म पर आप रजिस्टर करते हैं तो आपका यूज़र अकाउंट क्रिएट हो जाता है, जो कि लाइफ टाइम फ्री होता है। आपको कोई अमाउंट पे नहीं करना है यूज़र अकाउंट को यूज़ करने के लिए। अमाउंट पे आपको सिर्फ तब करना है जब आप हमारे प्लेटफॉर्म पे ब्रिजिंग का यूज़ करेंगे, यानी कि ब्रिज करेंगे किसी प्लेटफॉर्म के साथ, उसको लिंक करेंगे तो आपको इसका इस्तेमाल करना है, अदरवाइज़ नहीं। उसके अलावा आता है मनी मैनेजमेंट। यहाँ पे आप प्रॉफिट का मैनेजमेंट कर सकते हो, क्योंकि आपको जो पोजीशंस के जो सेक्शन है हमारा नेट पोजीशन का, वहाँ पर आपको दिखेगा कि क्या प्रॉफिट क्या लॉस चल रहा है। आप चाहें तो उनको इंक्रीज डिक्रीज कर सकते हैं, ठीक है। उसके अलावा हेल्पिंग एंड सपोर्ट में आपको दिख रहा है कि साढ़े नौ बजे से लेकर छः बजे तक आप हमें कॉल कर सकते हैं। हमारे ऑफिस एग्जीक्यूटिव जो है मंडे टू फ्राइडे अवेलेबल रहते हैं, आप हमें कॉल करेंगे, आपको प्रॉपर जानकारी दी जाएगी। उसके अलावा यहाँ पे आप देख सकते हैं अबाउट अस में लिखा हुआ है हमने कि किस तरीके से हमारा प्लेटफॉर्म काम करता है। एक अकाउंट से आप मल्टीपल अकाउंट्स में ट्रेड कर सकते हो, जितने मर्जी अकाउंट आप कनेक्ट कर सकते हो। और अभी हमारे प्लेटफॉर्म पे हम पच्चीस से ज़्यादा अलग अलग ब्रोकर्स को इंटीग्रेट करेंगे। फिलहाल हमारे प्लेटफॉर्म पे आठ से नौ ब्रोकर हैं जो कि मेन है, जैसे ज़ीरोधा है, एलिस ब्लू है, एंजल है, फायर्स है, धन है, एस एस ऑनलाइन है। इनके साथ अगर आपके अकाउंट हैं और आपके क्लाइंट्स के अकाउंट है तो आप इजीली उन दोनों को मर्ज करके ट्रेडिंग कर सकते हो, यानी कि आप अपने अकाउंट में कोई ट्रेड मारोगे वो सारे के सारे अकाउंट्स में लग जाएगा। तो इस तरीके से भी प्लेटफॉर्म को काम कर सकते हैं, आप यूज़ करते हैं। तो उसके बाद यहाँ पर हमने इन्फॉर्मेशन दी है कि AlgoBridge क्या है। अब यहाँ पर एक क्वेश्चन है कि can we trade on our own strategy using the AlgoBridge. तो हाँ, आपके पास अगर कोई स्ट्रेटजी है और आप चाहते हो कि मैं अपनी पर्सनल स्ट्रेटजी के साथ आपके प्लेटफॉर्म को यूज़ करना चाहता हूँ तो आप वो भी कर सकते हैं। उसके लिए हम आपको जो स्ट्रेटजी का डॉक्यूमेंट है वो आपको भेजना होगा हमारे प्लेटफॉर्म पर। यहाँ पर हमारा ईमेल है seventicks at gmail dot com, वहाँ पर आप भेज सकते हैं लिख के अपना स्ट्रेटजी का डॉक्यूमेंट। जो भी आपकी स्ट्रेटजी होगी उसको हम वन टाइम डेवलपमेंट चार्ज लेके कोड कर देंगे। बहुत ही नॉमिनल कॉस्ट होती है, फोर टू सिक्स थाउजेंड के बीच का चार्ज लगता है और स्ट्रेटजी डेवलप हो जाती है और उसके थ्रू भी आप ट्रेडिंग कर सकते हैं। आप चाहें तो अपनी पर्सनल ट्रेडिंग कर सकते हैं या फिर अपना MASTER ACCOUNT बना के पोर्टफोलियो मैनेजर की तरह भी काम कर सकते हैं और सारे लोगों की ट्रेड्स आप खुद से कर सकते हैं। यहाँ पर प्राइसिंग प्लान्स पे मैं बात करूँ तो ये एक वन नाइन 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 का वन टाइम पेमेंट है MASTER ACCOUNT बनने के लिए। उसमें आप मास्टर बन जाते हैं और आपका अनवर आपका अकाउंट यूज़र अकाउंट से कन्वर्ट होके MASTER ACCOUNT में बन जाता है। तो उसके बाद आप अकाउंट्स क्रिएट कर सकते हैं, लोगों के अकाउंट खोल सकते हैं और जैसे ही आप उनका ईमेल डालेंगे वो उनके मेल पे उनका आईडी पासवर्ड चला जाएगा, वो जाके लॉगिन भी कर सकते हैं। सेकेंड ऑप्शन है हमारा सेवन नाइन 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 का। इसमें क्या है, आपको हम एक स्ट्रेटजी का डेवलपमेंट फ्री देते हैं और साथ ही साथ आपको MASTER ACCOUNT भी देते हैं। तो MASTER ACCOUNT के साथ साथ आप जो है एक इंडिकेटर भी कोड करवा सकते हो, अपने हिसाब से कोई भी इंडिकेटर बनवा सकते हो जो आपका मन करे। तीसरा है प्रोफेशनल, जिसमें हमारा वन नाइन ट्रिपल नाइन का जो है सब्सक्रिप्शन है, जिसमें कि हम आपकी तीन स्ट्रेटजीज़ को डेवलप करके देते हैं और साथ ही साथ अनलिमिटेड अकाउंट आप ऐड कर सकते हैं उसमें, और डैशबोर्ड मिलेगा आपको। सपोर्ट के लिए आप हमारे नंबर्स पे कॉल कर सकते हो। तो ये जो तीन अलग अलग सब्सक्रिप्शन प्लान्स हैं हमारे, उनको आप यूज़ कर सकते हो। उसके बाद है क्लाइंट हमारे बारे में क्या कहते हैं वो, और उसके बाद कॉन्टैक्ट फुटर जो उसको हम बोलते हैं। तो सबसे पहले मैं अकाउंट को लॉगिन करता हूं और लॉगिन करके आपको दिखाता हूं कि आप क्या क्या चीज़ें हमारे प्लेटफॉर्म पे कर सकते हैं। जैसे आप लॉगिन पे क्लिक करेंगे तो इस तरीके से आपको लॉगिन पेज खुलेगा। अब इसमें आप अकाउंट जो है कोई भी लॉगिन कर सकते हैं। जैसे मेरे पास अकाउंट है तो मैं लॉगिन करके दिखाऊंगा, अदरवाइज़ आप साइन अप पे क्लिक करके यहाँ पे खोल सकते हैं। अपना नाम, ईमेल, मोबाइल नंबर, पासवर्ड डाल के रजिस्टर पे क्लिक करेंगे तो एक ओ टी पी आएगा आपके मोबाइल पर। वो ओ टी पी डालने के बाद आपका अकाउंट सक्सेसफुली खुल जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पर मैं अपना अकाउंट ओपन करके आपको दिखा रहा हूँ। ये मैंने, मेरे पास अकाउंट ऑलरेडी है तो ये मैंने अकाउंट यहाँ पे खोल दिया। जैसे ही आप अकाउंट खोलेंगे आपको इस तरीके का एक प्लेटफॉर्म दिखेगा, जिसमें आपको लेफ्ट साइड में मार्केट वॉच दिख रही होगी और राइट साइड में चार्टिंग प्लेटफॉर्म दिख रहा होगा। आप चाहें तो इस चार्ट में कोई भी इंडिकेटर, जैसे कि आप अपने ब्रोकर में लगाते हैं उस तरीके से कोई भी इंडिकेटर्स अप्लाई कर सकते हैं, चला के देख सकते हैं। आप चाहें मैनुअल ट्रेडिंग करना तो आप यहाँ से ट्रेडिंग भी कर सकते हैं। तो ट्रेडिंग करने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना होगा, आपको ऑथेंटिकेशन में जाना होगा और यहाँ पर आपको एक ब्रोकर को सिलेक्ट करना होगा। जैसे अभी आप देखेंगे कि यहाँ पे एक ब्रोकर एलाइस ब्लू आ रहा है। ठीक है, मान लीजिए मुझे एंजल के अकाउंट में ट्रेड करना है। ठीक है, तो मैं यहाँ पे एंजल सिलेक्ट करूँगा, यहाँ पे मैं अपना एंजल का अकाउंट डालूंगा। उसके बाद यहाँ पे पासवर्ड डालना होगा। पासवर्ड में आप पासवर्ड डाल सकते हैं या फिर एम पिन डाल सकते हैं। जो एम पिन होता है ना, एम पिन भी आप डाल सकते हैं। उसके बाद O T O T P वो आपको गूगल ऑथेंटिकेटर से मिलेगा, गूगल ऑथेंटिकेटर से डालने डालना है। अभी मैं डाल के दिखाता हूँ। ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों टोकन मिल गया। टाइम आप देख सकते हो एक बज के दो मिनट पे मैंने टोकन लिया है। यहाँ पर मैं वैलिडेट टोकन करके क्लिक करके देख सकता हूँ। जैसे मैं वैलिडेट पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पर टोस्ट आएगा टोकन वैलिड का। इसका मतलब जो टोकन मैंने लिया है वो वैलिड है। अब मैं चाहूँ तो ट्रेड कर सकता हूँ। यहाँ पर आप देखेंगे मार्केट वॉच में जैसे निफ्टी का चार्ट आ रहा है। यहाँ पे निफ्टी में अगर मुझे ट्रेड करनी है तो मैं बाय का बटन दबाऊंगा, ये आ रहा है डिटेल क्या करना है क्या नहीं। यहाँ पर आप डालेंगे क्वांटिटी, क्वांटिटी डालने के बाद एम I S या नॉर्मल जो भी आपको करना है उस तरीके से करके आप प्लेस ऑर्डर का बटन प्रेस करेंगे तो आपका ऑर्डर प्लेस हो जाएगा। उसके बाद आप यहाँ पे ट्रेड, यहाँ पे आप जाके भी देख सकते हो। जैसे आप ब्रोकर के ऑर्डर पैनल में जाओगे तो यहाँ पे आपको ऑर्डर बुक में आपको ऑर्डर दिखेगा आपका। ये देखो, ये दिख रहा है कि ये ट्रेड हुआ है, ऑर्डर आईडी है, बाय है और ये कैरी फॉरवर्ड का ऑर्डर है और फिफ्टी क्वांटिटी यहाँ पर दिखा रहा है। तो ये ऑर्डर लगा है मैंने अपने इस प्लेटफॉर्म से मैनुअली करते हुए और ये ऑर्डर जो है वो प्लेस हो गया ब्रोकर के अकाउंट में डायरेक्टली जाके। तो यहाँ से आप ये चीज़ें कर सकते हैं।
अब आ, आपके माइंड में क्वेश्चन आ रहा होगा कि आ, ये सब काम तो मैं अपने ब्रोकर के प्लेटफॉर्म से भी कर सकता हूँ, तो इस प्लेटफॉर्म पे आने की क्या ज़रूरत है। तो दोस्तों इस प्लेटफॉर्म पे आने का पर्पज़ ये है कि अगर आप अपने ब्रोकर का अकाउंट यूज़ करते हैं तो वहाँ पर आप सिर्फ मैनुअल ट्रेडिंग कर सकते हैं, ऑटो ट्रेडिंग नहीं। यहाँ पर आप ऑटो ट्रेडिंग भी कर सकते हैं और सारे फंक्शंस ऑटो ट्रेडिंग के यूज़ भी कर सकते हैं, यानी कि साथ ही साथ आप ब्रिजिंग भी कर सकते हैं। जब आप यहाँ सेटिंग में जाएंगे तो आपको दिखेगा ये वाला एक tab, you want to automate your strategy. तो यहाँ पर हम आपको एम टी फोर और ट्रेडिंग व्यू और एमी ब्रोकर से आपको ऑटोमेट करने का फंक्शंस देते हैं। इसके बाद ये जो अदर फंक्शंस यहाँ पर आप दे, देख रहे हैं ना, ये सब के बारे में मैं आपको बाद में अलग अलग वीडियोस के माध्यम से बताऊंगा। लेकिन यहाँ पर अगर आप यहाँ पर ब्रिज को आप बाय करते हो तो आपको यहाँ पे फाइव हंड्रेड का चार्ज पे करना होता है और आप M T four trading view या एमी ब्रोकर के थ्रू अपने ट्रेड्स को ऑटोमेट कर सकते हैं। यहाँ पर अगर आप फ्रीबीज़ में जाएंगे तो हमने यहाँ पे कुछ फ्रीबी दी हुई हैं, एम टी फोर की फ्रीबीज़ हैं ये सारी, इनको आप इंस्टॉल करके भी यूज़ कर सकते हो। इनके बारे में भी मैं कैटेगराइज एक एक करके वीडियोस बनाऊंगा। तो ये है दोस्तों कि हमारे प्लेटफॉर्म पे आने के बाद मैंने आपको बताया कि किस तरीके से आप अपना अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं, क्रिएट करने के बाद लॉगिन कैसे करना है और ऑथेंटिकेशन करके ब्रोकर्स को कैसे सिलेक्ट करना है। अगर आप अपना पासवर्ड वगैरह भूल गए हैं तो आप यहाँ पे फॉरगेट your password पे क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पे आप अपना ईमेल लिखेंगे, ईमेल लिखने के बाद रीसेट पे क्लिक करेंगे। रीसेट पे क्लिक करने के बाद आपको आप देख सकते हो मेरी मेल पर एक मेल आया, यहाँ पे मैंने क्लिक किया तो ये देख दिखा रहा है मुझे रीसेट पासवर्ड करने के लिए। अब मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा। क्लिक करने के बाद अगर मुझे जो भी पासवर्ड यहाँ पे डालना है वो मुझे डाल मैं यहाँ पे डाल दूँगा। ये मैंने डाल दिया। उसके बाद रीसेट पे क्लिक किया, अब मेरा पासवर्ड जो है यहाँ पे चेंज हो चुका है। अब मैं दोबारा से लॉगिन कर सकता हूँ। लॉगिन करने के लिए मुझे फिर से अपनी ईमेल आईडी और पासवर्ड डालने होंगे। तो आप देख सकते हैं इधर यहाँ पर लॉगिन हो गया। तो ये था दोस्तों कि किस तरीके से ALGOBRIDGE प्लेटफॉर्म काम करता है। आगे आगे मैं आपको दिखाऊंगा कि मास्टर का अकाउंट कैसे काम करता है और मास्टर के अकाउंट से आप क्या क्या चीज़ें कर सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and happy trading.